Hi अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel। तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप अच्छे होंगे। गॉड ब्लेस you, आप हमेशा अच्छे रहें। और गाइस आज की वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ, बहुत अच्छी इम्पोर्टेंट वीडियो है, हमारे मोनेटाइज होने के बाद की वीडियो है, फर्स्ट वीडियो है। तो हमारे चैनल मोनेटाइज होने के बाद की फर्स्ट वीडियो है। तो गाइस सबसे पहले रिक्वेस्ट है मेरी कि आपसे पूरी वीडियो में बने रहें और वीडियो आपको कैसी लगती है, अच्छी लगे तो भी, नहीं लगे तब भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. और ये वीडियो हमारे लिए तो बहुत स्पेशल है, आपके लिए नहीं है तो मालूम नहीं, पर हमारे लिए तो है। तो सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि दो बातचीत और वीडियो शुरू करने से पहले, आज जुम्मा है और जुम्मा को दुआ बहुत इम्पोर्टेंट होती है, तो आज सबसे पहले दुआ होगी। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे साथ दुआ में शामिल रहें और आमीन ज़रूर कहें। तो गाइस स्टार्ट करते हैं वीडियो से पहले दुआ। तो गाइस दुआ में बने रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाह, आज जुम्मे की नमाज में जितने भी सर सजदे में झुके हैं मोहम्मद के सदक़े में उनकी दुआ कबूल फरमा, आमीन। या अल्लाह, आज जुम्मे की नमाज के बाद जितने भी हाथ तेरी बारगाह में दुआ के लिए उठे हैं सबकी दुआ कबूल फरमा, आमीन। हे खुदा, बस यही गुजारिश है तुमसे, धन बरसे या ना बरसे, पर रोटी और प्यार को कोई ना तरसे, आमीन। या अल्लाह, इस जुम्मा के सदक़े में तेरे महबूब की उम्मत की तमाम मुश्किलों को दूर फरमा और उन्हें नमाज का पाबंद बनाने की तौफ़ीक़ अता फरमा, आमीन। सर झुकाने की खूबसूरती भी क्या कमाल की होती है। धरती पर सर रखो और दुआ आसमान में कबूल हो जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। चार चीज़ों को खूब संभाल कर रखो, नमाज में दिल को, तन्हाई में सोच को, महफिल में ज़ुबां को और रास्ते में निगाहों को। सब कुछ मिल जाता है दुनिया में, मगर याद रखना कि बस माँ बाप नहीं मिलते। मुरझा कर जो गिर जाए एक बार डाली से, ये ऐसे फूल हैं जो फिर से नहीं खिलते।
दुआ किया करो और दुआ के साथ सब्र भी किया करो, क्योंकि वो सबकी सुनता है पर किसी किसी को सब्र के लिए भी चुनता है। या अल्लाह हम सभी को सब्र करने वाला बना और शुक्र करने वाला बना और हमेशा आपकी नाफरमानी से बचने वाला बना और हमेशा सही राह पे चलने वाला बना और अल्लाह हमेशा गुनाहों के रास्ते से बचने वाला बना और मेरे परवरदिगार हमेशा हमें उस चीज़ से दूर रख जिससे आपकी नाराज़गी है और हमेशा उस चीज़ के करीब कर जो आपकी पसंदीदा है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, चाहे हमारे लिए वो नुकसान हो या फ़ायदा, जो आपको नापसंद हो वो वो चीज़ हमसे हमेशा दूर रहे, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो कोई रिश्ते हो, चाहे वो चीज़ें हो जिसमें आपकी नापसंद है, उससे हमें हमेशा दूर रखना और हम सभी की हिफाजत करना। अल्लाह आपके सिवा कौन है हमारा जो हमें सही राह दे दिखाएगा और सही राह पे चलने की तौफीक देगा। हम इंसान हैं, हम तो गुनाहगार हैं, गुनाह कर सकते हैं, पर आप तो बेशक रब हैं और हमें हिदायत देने वाले हैं। तो बेशक हमारे दिलों में अपनी पसंद की बातें, अपन अपनी पसंद के अमल आमालों की कहते हैं कि हिदायत पैदा करके हमें सही राह पे चलने वाला बना। और अल्लाह ताला आज जुम्मा को हमारी भी ज़िंदगी की नई शुरुआत है, जो कि हमें एक न्यू नई उम्मीद दी है आपने आगे बढ़ने की। तो अल्लाह ताला हमारी भी दुआओं को कबूल फरमा और हमने हमें जिस जिस ने सपोर्ट किया हमारे सभी दोस्तों को, हमारी वाईटी टीम को और सभी को मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप सभी के सपोर्ट से, अल्लाह ताला आपके सपोर्ट से हमारा चैनल मोनेटाइज हो गया है और हमारी मेहनत सफल हुई यहाँ तक कि दूसरा स्टेप अल्लाह दूसरा स्टेप भी अल्लाह आपके ही हवाले है। कहते हैं दो स्टेप का हमारा मुकम्मल हो गया है सही से। तो हमारी बहुत मेहनत थी जो अल्लाह सिर्फ आपको पता है कि हमने क्या क्या कहते हैं कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत तकलीफ़ें उठाई मैंने, और जिसमें आ, कहते हैं कि सबसे बड़ा क्रेडिट आपका है अल्लाह ताला कि आपने मुझे हिम्मत दी और और इतना ज़्यादा जाग कर के कहते हैं कि काम करने की, घर संभाल के और पूरा टाइम वाईटी पर हमने हिम्मत से मेहनत से काम किया। मैंने कभी आराम नहीं किया, कभी मैंने अपना ख्याल नहीं रखा, कभी मैंने ना कुछ कहते हैं कि अपनी ज़िंदगी कैसे जीनी चाहिए कभी नहीं सोचा। बस मैंने वाईटी पर बहुत मेहनत की तो अल्लाह आपने सफल किया। और सेकंड हमारा शुक्रिया अदा है और सेकंड हमारा शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, कहते हैं मतलब शुक्रिया हमारी तरफ से अदा करना चाहूँगी हमारी वाईटी टीम को, क्योंकि वाईटी टीम के बगैर तो हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते हैं और वाईटी टीम ही हमें जो है सपोर्ट करते हैं, तभी हमारा चैनल ग्रो हो सकता है। तो गाइस हमेशा कभी भी लालच में ना आएँ, अपनी मेहनत से आगे बढ़ें और वाईटी टीम का हमेशा उनकी पॉलिसी का ख़याल रखें, उनकी कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट कुछ भी ना करें कभी भी, क्योंकि आखिरकार तो आप सोचें हम बहुत मेहनत करते हैं लेकिन हमारी तब हम वीडियो बना पाते हैं, पर हमारी वीडियो को कहते हैं कि मेंटेन करने वाले और हमारी वीडियो पे व्यूज़ लाने वाले, हमारी वीडियो को कहते हैं कि सक्सेसफुल बनाने वाले, हमारे चैनल हमारे करियर को सक्सेसफुल बनाने वाले हमारे वाईटी टीम है। तो हम उनको सबसे पहले सब सलूट करेंगे। लेकिन मैं हमेशा गाइस अल्लाह रसूल को पहले रखती हूँ, तो मैं हमेशा पहले उनका शुक्रिया अदा करती हूँ, उसके बाद दुनियावी मतलब जो भी हमारा काम है उनका करती हूँ। तो सेकंड पॉइंट पर सबसे बेस्ट सलूट और thanks हमारी वाईटी टीम को है कि उन्होंने हमें कहते हैं कि नई उम्मीद दी और नया कहते हैं कि एक सभी को करियर बनाने का एक मौका दिया है और सभी को अपने पैरों पर स्टैंड होने का मौका दिया है। तो बहुत ज़्यादा धन्यवाद आपका, thanks a lot for the YT team. और सबसे बेस्ट हमारा दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी हमारे सभी फ्रेंड्स को जिन्होंने हमें आ, कहते हैं बहुत सपोर्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारा बहुत अच्छा सोचा और जिन्होंने नहीं भी सोचा हम उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको हिदायत दे कि उनको जेलसी, किसी से हसद जलन ना रहे और वो हमेशा अच्छे कामों पर ध्यान दे। बहुत सारी दुनिया में अच्छाई बुराई होती है, लेकिन क्या है कि हर इंसान भटक जाता है तो कोई इंसान नहीं भटकता है और हर इंसान भटक भी नहीं जाता है। तो गाइस हमेशा अपनी मेहनत पर ध्यान दें, कभी भी किसी से हसद जलन ना करें, क्योंकि जिसके जो नसीब में है वो तो उसको मिल जाएगा और बेकार में आपका ईमान और आपकी जो ईमानदारी है वो ख़राब होती है और नीयत ख़राब होती है। तो कहते हैं कि आप गुनाहगार बन जाते हैं किसी का बुरा सोच करके, किसी का जलन हसद करके, क्योंकि ये तो अल्लाह की देन है। आज देखो मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि मेरे पास बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी काम की रहती थी, चाहे मेरे घर में कितने भी लोग आ जाएं, लेकिन काम का हमेशा मेरे ही सर पे बोझ रहता है। थोड़ा बहुत करते हैं सभी, पर बाद में बस पीछे छुड़ा लेते हैं। एग्जाम्पल है, मैं मुंह पे बोल देती हूँ किसी की। तो हमने सोचो कि सब कुछ संभालने के बाद हमने वाईटी पे सोचो पूरा टाइम दिया, मैंने कभी रेस्ट नहीं किया कि मुझे दिन में एक टाइम मिला घर का काम मुकम्मल करने पर, उसी उसी वक्त में मैंने वाईटी पे आ, काम किया, वीडियो बनाई, एडिटिंग की, लाइव स्ट्रीम की और और जितना टाइम बचा हो फिर हमने पूरा का पूरा अपनी नींद ख़राब, पूरी नींद त्याग करके हमने पूरा वाईटी पर मेहनत की, लाइव स्ट्रीम की, वीडियो एडिटिंग की और मैंने बहुत मेहनत की, तब जाके अल्लाह ताला ने हमारा आठ नौ महीने में कहते हैं कि मोनेटाइज कराया है, सफल किया हमारा चैनल।
का दूसरा स्टेप कहते हैं, पहला वन के है कंप्लीट करना, फिर फोर की कंप्लीट करके मोनेटाइज कराना, उसके बाद करियर की स्टार्टिंग होती है। तो गाइस देखो, सब्र रखना चाहिए, अल्लाह ताला सब्र के साथ है और अल्लाह जो भी देता है उसका शुक्र करना चाहिए। और देखो हमारे वीडियो पे कभी भी लॉन्ग वीडियो पे ज़्यादा व्यूज़ नहीं है, तब भी मैं शुक्र करती हूँ अल्लाह का, जितने हैं वो वो काफ़ी है और जो नहीं है ज़्यादा उसके लिए मैं सब्र करती हूँ कि अल्लाह कोई तो वीडियो आप हमारी वायरल कराएंगे। तो आज तक मेरी कोई भी लॉन्ग वीडियो वायरल नहीं हुई है, तो उसके लिए मैं सब्र करती हूँ। तो गाइस हमेशा सब्र करें, मेहनत करें। अगर आपको करियर बनाना है तो आप मेहनत पे फोकस करें, ना कि अपने थोड़े व्यूज़ देख कर के डिमोटिवेट हो कर के वीडियो को बनाना छोड़ देते हैं लोग और हाथ पे हाथ रख के बैठ जाते हैं, कहते हैं बस वाईटी में कोई सफलता नहीं है, वाईटी में कोई करियर नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस टाइम पास। तो देखिए गाइस, और वाईटी टीम से भी रिक्वेस्ट है कि कभी भी आप हमारे चैनल पर देख लेना, मैंने कभी किसी का भी व्यू कभी भी किसी का रीमिक्स कंटेंट या किसी का भी नहीं डाला। मेरे पर जितने भी हैं सभी ओरिजिनल है। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि कभी भी कोई मतलब लोग होते हैं जेलसी वगैरह करके झूठी कंप्लेन कर देते हैं, तो आप हमेशा बेशक चेकिंग करके ही कोई भी एक्शन लें और मेल करें, क्योंकि बहुत अच्छे लोग बुरे लोग रहते हैं जो कि बहुत जेलसी भी करते हैं। तो अल्लाह के खुदा के लिए <clears throat> कोई जेलसी मत किया करो एक दूसरे से, और जलन से कुछ नहीं रखा है। बेशक झूठ कितना भी कहते हैं कि बड़ा होता है, और पर जीत हमेशा सच्चाई की होती आई और हमेशा होती रहेगी। तो गाइस हमेशा मेरी यही दुआ है सबके लिए कि अल्लाह ताला मुझसे ज़्यादा सबको कामयाब करें और सबको मुझसे ज़्यादा आगे बढ़ाएं। आप।